A very good morning to all of you. शिक्षा विद मोटिवेशन के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आज नवंबर 2022 के टॉप 50 Current Affairs हम आपके लिए लेकर आए हैं, जो सभी एग्जाम्स में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम शुरुआत करते हैं। इससे पहले आज का मोटिवेशन कोट है, कोई भी लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। तो शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। हुकबलाहप आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक साम्यवादी नेतृत्व वाला किसान आधारित आंदोलन था। इसकी शुरुआत 1940 के दशक में जापानी सेना से फिलीपींस की सुरक्षा करने के लिए की गई थी। अब इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? Option C, one and two both are right. अगला सवाल है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसकी स्थापना वर्ष 1966 में एक स्वायत्त संस्थान के रूप में की गई थी। इसका कार्य स्कूली शिक्षा में गुणात्मक सुधार के लिए केंद्र और राज्यों को सलाह और सहायता देना है। अब इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। क्वेश्चन नंबर थ्री है, जाइलिटॉल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह कई फलों और सब्जियों के साथ पौधों में पाया जाने वाला एक प्राकृतिक शर्करा अल्कोहल है। दूसरा, इसका कैलोरी मान कम होता है और यह रक्त के स्तर को नहीं बढ़ाता है। तीसरा, इसमें मोटापा और मधुमेह रोधी गुण होते हैं और यह दांतों को क्षरण से बचाने में भी मदद करता है। इसका सही जवाब है option D, one, two and three, तीनों ही सही हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, गरिमा गृह योजना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? ऑप्शन ए, यह यौन कर्मियों के पुनर्वास और उनके बच्चों को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराने से संबंधित है। ऑप्शन बी, यह ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को आश्रय, भोजन, चिकित्सा और मनोरंजन जैसी बुनियादी सुविधाएं प्रदान करने से संबंधित है। यह अनाथ युवतियों के कौशल विकास से संबंधित है या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यह ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को आश्रय, भोजन, चिकित्सा और मनोरंजन जैसी बुनियादी सुविधाएं प्रदान करने से संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, नुआखाई त्योहार का संबंध किस राज्य से है? Option A Rajasthan, B Himachal Pradesh, C Gujarat, D Odisha. इसका जवाब है D Odisha. Question number six देखते हैं। हाल ही में समाचारों में रहने वाले पेन प्लस रणनीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, अफ्रीका ने इस रणनीति को गंभीर संक्रामक रोगों के निदान, उपचार और देखभाल तक पहुंच को बढ़ावा देने के लिए अपनाया है। दूसरा, इसका उद्देश्य दीर्घकालिक और गंभीर गैर संचारी रोगियों के उपचार और देखभाल के अंतर को समाप्त करना है। अब इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? ए, बी, सी या डी? सही जवाब है ऑप्शन बी ओनली टू, यानी कि इसका उद्देश्य दीर्घकालिक और गंभीर गैर संचारी रोगों रोगियों के उपचार और देखभाल के अंतर को समाप्त करना है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। हाल ही में शोधकर्ताओं ने bent toed gecko bent toed gecko की एक नई प्रजाति की खोज की है, जिसका वैज्ञानिक नाम है साइटर टॉडेक्लाइट साइटर टॉडेक्लाइटाइलस अरविंदी है और यह भारत के किस भाग में पाई जाती है? इसका जवाब है ऑप्शन सी, पश्चिमी घाट की अगस्त्यमलाई घाटियों में। Option number D, question number D है, एट्थ है, उइगुर समुदाय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, उइगुर समुदाय तुर्क जातीय समूह है जिसकी उत्पत्ति मध्य और पूर्व एशिया से मानी जाती है। दूसरा, इनकी बोली संस्कृत भाषा से समानता रखती है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए ओनली वन, यानी कि ये वाला ऑप्शन हमारा रॉन्ग है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एकीकृत चेतावनी प्रणाली सचेत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला पहला स्टेटमेंट है, यह अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के कॉमन अलर्टिंग प्रोटोकॉल पर आधारित एक प्रारंभिक चेतावनी मंच है। इसे सी डॉट ने विकसित किया है। इस क्वेश्चन का आंसर है option C one and two both are correct. Mars oxygen in situ resource utilisation experiment यानी कि मॉक्सी, मॉक्सी की फुल फॉर्म आप याद रखिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह मंगल ग्रह के वातावरणीय घटकों का उपयोग कर उस ग्रह पर ऑक्सीजन उत्पादन करने वाला अपनी तरह का पहला उपकरण है। दूसरा, यह उपकरण शुद्ध ऑक्सीजन का उत्पादन करने के लिए वातावरण से अवशोषित कार्बन डाइऑक्साइड को विभाजित करता है। तीसरा, इसे इसरो के सहयोग से नासा ने विकसित किया है। इसका सही जवाब है option A only one and two are correct.
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हाल ही में चर्चित रहा सुपर टाइफून हिनमनौर का विकास किस क्षेत्र में हुआ था? दक्षिण चीन सागर, कैरेबियन सागर, ओमान की खाड़ी या मैक्सिको की खाड़ी? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, दक्षिण चीन सागर। तूफान का नाम क्या है? टाइफून हिनमनौर। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, साइबर सुरक्षित भारत पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक पहल है। दूसरा, इसमें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन और विभिन्न उद्योग भागीदारों का सहयोग भी शामिल है। तीसरा, इसका उद्देश्य समस्त सरकारी विभागों में मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारियों और फ्रंटलाइन आईटी कर्मचारियों की क्षमता का विकास करना है। इसका सही जवाब है option D, one, two and three तीनों ही करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। इसमें देश और चक्रवात के नाम दिए हैं। Japan typhoon, America typhoon, Philippines Bagyo, Australia Willy Willy. उपरोक्त में से कितने युग्म सही सुमेलित हैं? इसका जवाब है ऑप्शन सी, केवल तीन। इसी तरीके के ऑप्शंस इस बार के UPSC 2022 के प्री में आए थे। इसी तरीके के ऑप्शंस दिए गए थे कि कितने पेयर्स इसमें से करेक्ट हैं, तो इसमें से तीन युग्म सही हैं। अगला है question number fourteen, Tejas mark two के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह स्वदेशी मल्टीरोल लड़ाकू यान तेजस का उन्नत संस्करण है। तेजस मार्क टू पूर्णतः स्वदेशी और उन्नत तकनीकों पर आधारित होगा। इसका जवाब है ए, केवल एक, यानी कि स्वदेशी मल्टीरोल लड़ाकू यान तेजस का उन्नत संस्करण है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अगस्त 2022 में अनंगताल झील को राष्ट्रीय महत्व के स्मारक का दर्जा दिया गया था। अनंगताल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थल एवं अवशेष अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत संस्कृति मंत्रालय ने अनंगताल को राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया है। दूसरा, मेहरौली स्थित यह झील का निर्माण संतलत सल्तनत काल में किया गया था। तीसरा, अनंगताल का उत्खनन वर्ष 1993 में डॉक्टर बी आर मणि के नेतृत्व में किया गया था। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, वन एंड थ्री।
ला नीना के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला, ला नीना का शब्द का संदर्भ प्रशांत महासागर की समुद्री सतह के तापमान में समय समय पर होने वाले बदलावों से है, जिसका प्रभाव दुनिया भर के मौसम पर पड़ता है। दूसरा, भूमध्य रेखीय प्रशांत महासागर क्षेत्र में सतह पर वायु दाब सामान्य से अधिक होने पर ला नीना की स्थिति उत्पन्न होती है। तीसरा, इसकी उत्पत्ति का कारण व्यवहारिक पवनों का पूर्व की ओर से तीव्र गति से प्रवाहित होना है। चौथा, ला नीना की स्थिति में समुद्री सतह का तापमान बढ़ जाता है। इस क्वेश्चन का जवाब है option A one, two and three, यानी कि फोर्थ ऑप्शन रॉन्ग है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निक्षय मित्र पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह पहल टीबी उपचार में सहयोग करने के लिए निर्वाचित प्रतिनिधियों, गैर सरकारी संगठनों और व्यक्तियों को दाताओं के रूप प्रोत्साहित करती है दाताओं के रूप में प्रोत्साहित करती है। दूसरा, यह पहल वर्ष 2025 तक टीबी को समाप्त करने के भारत की प्रतिबद्धता को पूरा करने के लिए सामुदायिक भागीदारी बढ़ाने पर बल देती है। इसका जवाब है ऑप्शन डी। कौन कौन से ऑप्शन गलत पूछे हैं इसमें कि सही नहीं है, तो ना तो एक ना ही दो, यानी कि ये भी सही है और ये भी सही है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, चावल उत्पादन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, वैश्विक चावल उत्पादन में भारत का समस्थान भारत का स्थान चीन और ब्राजील के बाद तीसरा है। दूसरा, वैश्विक चावल शिपमेंट में भारत की हिस्सेदारी 40% से अधिक है। तीसरा, वर्ष 2020-21 तक भारत के शीर्ष तीन चावल उत्पादक राज्य क्रमशः पंजाब, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश हैं। इसमें कौन सा ऑप्शन सही नहीं है पूछा है, तो इसका जवाब है केवल एक और तीन, यानी कि एक और तीन सही नहीं है। अगला है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जापोरिजिया परमाणु संयंत्र के पास से प्रवाहित होती है? इसका जवाब है ऑप्शन सी, नाइपर नदी। क्वेश्चन नंबर बीस, हाल ही में केरल के सार्वजनिक जल निकायों में लाल कान वाले स्लाइडर स्लाइड स्लाइडर कछुए की उपस्थिति देखी गई है। इस संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह एक अर्धजलीय कछुआ है जो हिंद महासागर की मूल प्रजाति है।
दूसरा, यह प्रजाति जलीय पारिस्थितिकी संतुलन के साथ साथ मानव स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी है। तीसरा, भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के तहत स्वदेशी कछुओं को पालतू रूप में रखना प्रतिबंधित है, किंतु विदेशी नस्लें प्रतिबंधित नहीं हैं। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही नहीं है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, केवल एक और तीन। सिर्फ ये एक और तीन सही नहीं है, दो करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, फारसी पुस्तक मजम उल बहरैन का लेखक कौन है? इसका सही जवाब है सी, दारा शिकोह, मजम उल बहरीन दारा शिकोह। क्वेश्चन नंबर बाईस है, भारत का पहला लिथियम सेल विनिर्माण संयंत्र कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, तिरुपति। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एन सी पी सी आर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक वैधानिक निकाय है जिसकी स्थापना वर्ष दो हज़ार नौ में की गई थी। दूसरा, यह बाल यौन शोषण संरक्षण पॉक्सो अधिनियम दो हज़ार बारह के प्रभावी क्रियान्वयन की निगरानी करता है। तीसरा, यह महिला और बाल विकास मंत्रालय के तत्वाधान में कार्य करता है। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही हैं? इसका जवाब है ऑप्शन बी, टू एंड थ्री, ये दोनों ही सही हैं। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, भारत के पहले राष्ट्रीय सतत तटीय प्रबंधन सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया? ऑप्शन बी, भुवनेश्वर में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, हाल ही में चर्चित रही पीएम श्री नामक पहल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, स्कूलों का विकास और उन्नयन। पीएम श्री नाम पहल का जो संबंध है वो ऑप्शन सी, स्कूलों का विकास और उन्नयन करना। आज के लिए इतना ही। Have a nice day. Please like, share and subscribe our channel.